नमस्ते बच्चों, आइए आज हम स्वतंत्रता संग्राम में देश के लिए मर मिटने वाले योद्धा शहीद शिरीष कुमार के बारे में जानेंगे। एक गुजराती व्यापारी के घर नंदुरबार गांव में, जो महाराष्ट्र गुजरात सीमा पर स्थित है, 28 दिसंबर 1926 को शिरीष कुमार मेहता का जन्म हुआ था। देश भर के शहरों में स्वतंत्रता संग्राम के एक हिस्से के रूप में लोग राष्ट्रीय ध्वज और मशालों के साथ जुलूस व रैलियों का आयोजन करते थे। इन जुलूसों में लोग राष्ट्रवादी जोश से भरे नारे लगाते थे। नंदुरबार में मेहता परिवार ने भी ऐसी गतिविधियों में भाग लिया। वे महात्मा गांधी और नेताजी सुभाष चंद्र बोस से बहुत प्रभावित थे। उस अवधि के दौरान पुलिस वंदे मातरम और भारत माता की जय जैसे नारे लगाने वालों को गिरफ्तार कर लेती थी। 1942 में महात्मा गांधी ने अंग्रेजों के खिलाफ भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान किया। विभिन्न गांवों में रैलियों का आयोजन किया गया। अंग्रेजों को भारत छोड़ने की चेतावनी दी गई। आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले शिरीष कुमार ने 9 सितंबर 1942 को हुई रैली में भाग लिया। वह मातृभाषा गुजराती में नारे लगाने लगे। शिरीष कुमार राष्ट्र ध्वज लिए हुए थे। पुलिस ने रैली समाप्त करने का आदेश दिया। रैली में बच्चों ने आदेश की अवहेलना की और भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारे लगाते रहे। अंत में पुलिस ने गोलियां चलाई, जिसमें शिरीष कुमार व उनके चार साथी भी पुलिस फायरिंग में मारे गए। ऐसे वीर योद्धा को हमारा शत शत नमन।